आपका पहला सवाल है, दुनिया के किस देश में काले हन्स पाए जाते हैं? A. कनाड़ा B. जापान C. इसराइल D. आस्ट्रेलिया आपका सही जवाब है, ओप्षिन D. आस्ट्रेलिया आपका दूसरा सवाल है, नमक में कौन सा विटामिन पाया जाता है? आपके ओप्षिन है, A. विटामिन A. B. विटामिन C. C. विटामिन D. D. विटामिन B. आपका सही जवाब है, ओप्षिन B. विटामिन C. आपका तिसरा सवाल है, किस देश की सडक नीले रंग की होती है? आपके ओप्षिन है, A. सूडान B. भूटान C. कतर D. चीन आपका सही जवाब है, ओप्षिन C. कतर D. ऐसी ही विडियो के लिए मेरे चानल को लाइक करें, शेय करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूले. आपका चौथा सवाल है, दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम कहां पर स्थित है? आपके ओप्षिन है, A. इंग्लेंड B. ऑस्ट्रेलिया C. भारत D. बांगलादेश? आपका सही जवाब है, ओप्षिन C. भारत आपका पांचवा सवाल है, किस जानवर के जीब में कांटे होते हैं? आपके ओप्षिन है, A. हाथी B. ओंट C. भालू D. तेन दुआ आपका सही जवाब है, ओप्षिन C. भालू. आपका छठा सवाल है, किस विटामिन की कमी से लोगों को ब्रेन हिम्रेज होता है? आपके ओप्षिन है, A. विटामिन A. B. विटामिन B. C. विटामिन C. D. विटामिन K. आपका सही जवाब है, ओप्षिन D. विटामिन K. आपका सात्वा सवाल है, कागस बनाने के लिए किस पेड का उप्योग किया जाता है? आपके ओप्षिन है, A. पीपल B. नरगट C. अशोक D. बास. आपका सही जवाब है, ओप्षिन D. बास. आपका आठवा सवाल है, मैगी खाने से कौन सा अंग प्रभावित हो सकता है? आपका सही जवाब है, ओप्षिन A. गला B. लीवर C. फेफडा D. आंथ. आपका सही जवाब है, ओप्षिन B. लीवर. आपका नवा सवाल है, विश्व की पहली महिला एयर होस्टेस कौन थी? आपके ओप्षिन है, A. आकांग्षा दुबे B. एलेन चर्च सी. सौम्या वर्मा D. मेरी पूरी. आपका सही जवाब है, ओप्षिन B. एलेन चर्च. आपका दस्वा सवाल है, दांडी यात्रा का नित्वाब है, आत्रत्व किसने किया था? आपके ओप्षिन है, A. सुभाष चंद्र बोस B. भगत सिंग C. महात्मा गांधी D. राजगुरू आपका सही जवाब है, ओप्षिन C. महात्मा गांधी आपका ग्यारबा सवाल है, कौन सा पक्षी शान्ती का प्रतीक है? आपके ओप्षिन है, A. कबूतर B. तोता C. मोर D. हन्सो आपका सही जवाब है, ओप्षिन A. कबूतर आपका बहरवा सवाल है, कोल्ड ड्रिंक पीने से कौन सी बीमारी होती है? आपके ओप्षिन है, A. कैंसर B. पीलिया C. मधुमेह D. अस्थमा आपका सही जवाब है, ओप्षिन C. मधुमेह आपका तेरवा सवाल है, कान भरना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? आपके ओप्षिन है, A. बहलाना B. शिकायत करना आपका सही जवाब है, ओप्षिन B. शिकायत करना आपका चोद्वा सवाल है, वह कौन सा पौधा है जो मास खाता है? आपके ओप्षिन है आपका सही जवाब है, आपका पंद्रहवा सवाल है, हिंदी दिवस किस दिन मनाया जाता है? आपके ओप्षिन है A. 26 अगस्त B. 15 फरवरी C. 14 सितंबर D. 18 दिसंबर एसका जवाब कॉमेंट बॉक्स में देन ऐसी ही विडियो के लिए मेरे चानल को लाइक करें, शेय करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूले